आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मैगी के स्पेशल कटलेट। अगर पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए बनाएं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Prachi और स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Prachi ki desi rasoi में। तो आज मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करने जा रही हूं जो कि है मैगी के कटलेट, और इसे बनाना है बहुत ही ज़्यादा आसान। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी।
Audio Jungle. Audio Jungle.
बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक हरी मिर्च, एक इंच का अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। और मैंने यहाँ पे चौबीस रुपये वाला मैगी का एक पैकेट लिया है और मैंने यहाँ पे पाँच वाइट ब्रेड लिए हैं। उसके बाद मैं सबसे पहले मैगी रेडी कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ले ली है एक कढ़ाई, उसमें मैंने टू टीस्पून डाला है ऑयल। उसमें मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च और अदरक और लहसुन का पेस्ट जो कि मैंने बना लिया था घर पे ही। उसके बाद मैंने प्याज को अच्छे से कट कर लिया था और मैं इसे कर दे रही हूँ अब मिक्स। आप देख सकते हैं मैं नॉर्मल मैगी बना रही हूँ बिल्कुल सिंपल तरीके से। देखिए प्याज हमारा बन गया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक कप के करीब पानी। आप जिस तरह से मैगी बनाते हैं आप उस तरह से मैगी बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ अनियन ही डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बारह रुपये वाला एक एक ही मैं डाल रही हूँ इसमें मैगी का। देखिए मैगी मैंने एक मैगी तोड़ के इसमें अच्छे से डाल दी है। अब मैं इसको अच्छे से पका रही हूँ। मैंने सिर्फ एक कप पानी ही इसमें यूज़ किया है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक मैगी मसाला का पाउच जो कि मैगी के साथ आता है। मैंने इसमें मैगी मसाला डाल दिया है और मैं इसे अच्छे से मिक्स किए दे रही हूँ। अब हम इसको धीमी गैस पे पका लेंगे अच्छे तरह से। देखिए मैं इसे ढक के पका रही हूँ। देखिए मैगी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। हम इसको अब थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मैंने गैस ऑफ कर दी है और इसे थोड़ा सा ढक दिया था जिससे कि ये भाप में अच्छे से और पक जाएगी। देखिए मैगी रेडी हो गई है। अब हम कर लेंगे इसको साइड। ये कटलेट, मैगी कटलेट इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं, ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और मैं इसे हेल्दी तरीके से बना रही हूँ। तो अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दें। देखिए मैगी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब मैंने यहाँ पे लिया है ब्रेड, इसकी मैं साइड्स कट कर ले रही हूँ। देख सकते हैं आप, मैंने इसके साइड्स अच्छे से कट कर दिए हैं। सेम इस तरह से ही आपको कट कर लेने हैं, ऐसे करके। मैं एक और कट करके आपको दिखाई दे रही हूँ।
इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। आसान से धीरे धीरे कट करना है जिससे कि हमारा ब्रेड टूटे ना। अब ये जो हमारी ब्रेड की जो पतली पतली कॉर्नर जो थे वो मैंने निकाल लिए हैं, इनका हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तुरंत ही बनाना है। इसके बाद मैंने एक ले लिया है यहाँ पे बाउल। अब मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ मैदा। इसमें मैं तो आधा कप पानी डाल के इसका अच्छे से पतला घोल बना लूँगी। ठीक है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ जिससे कि इसमें लम्स ना पड़ जाएं। देखिए अच्छे से हमने इसको बना लिया है। इसको कर देते हैं साइड में। और हाँ, इसमें मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। वैसे मैंने वन फोर टी स्पून नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के और क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैंने ले ली है एक कढ़ाई, उसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल। मैंने यहाँ पे दो कप ऑयल लिया है। जब तक हमारा घोल मतलब जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम कटलेट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है ब्रेड की स्लाइस और मैं इसमें पानी चम्मच से डाल रही हूँ। ठीक है, चम्मच से मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ब्रेड होता है सॉफ्ट, तो अगर हम पानी में इसको मतलब डिप कर देंगे तो ये टूट जाएगा, इसलिए मैं इसमें चम्मच की हेल्प से पानी इसमें डाल रही हूँ। अब हमने जो मैगी बनाई थी, ठंडे हो गई हमारी मैगी। अब मैंने यहाँ पे मैगी इसमें भर दी है और मैं इसको अच्छे से फोल्ड किए दे रही हूँ। डरने की कोई बात नहीं है, अगर ये हल्का सा फट भी रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको अच्छे से ऐसे दबा दबा के बना लेंगे। देखिए आप जो शेप देना चाहें आप वो शेप दे सकते हैं इसको। देखिए मैंने इसे ओवल शेप दिया है इस तरह से लंबा लंबा। अब मैं इसको अच्छे से ब्रेड क्रम में इसको अच्छे से डिप कर दे रही हूँ। देखिए इस तरह से बना लेना है और मैं इसे अच्छे से इस तरह से दाब दाब के कर ले रही हूँ क्योंकि ब्रेड क्रम इसमें से निकले ना, इसलिए मैंने इसको अच्छे से दाब दिया है। कटलेट हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब मैं सेकंड कटलेट आपको बना रही दिखा रही हूँ। इस तरह से ही आप बना लेंगे और फिर से इसमें डुबो के अच्छे से कर लेंगे। सेम वही प्रोसेस है। ब्रेड को अच्छे से पानी में चम्मच से इसमें अच्छे से पानी को भर देंगे और फिर अच्छे से निचोड़ लेंगे और फिर मैगी भर के बना लेंगे। और इसे पाँच मिनट के लिए मैं फ्रिज में रखे दे रही हूँ। पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैंने यहाँ पे कर लिया है ऑयल को गरम। देखिए पाँच मिनट बाद मैंने कटलेट निकाल लिए हैं। अब मैं कटलेट को अच्छे से दबा ले रही हूँ। देखिए आप देख रहे हैं, देखिए ऐसे करके दबा लेना है जिससे कि हमारे कटलेट फटे ना।
देखिए इस तरह से हम इसमें डाल देंगे और ब्रेड क्रम तो हल्का हल्का छूटेगा ही, कोई टेंशन नहीं है उसमें, आप आराम से डाल दें। अच्छे से डालेंगे आराम से। और हमको गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू लो रखना है, ठीक है। देखिए और मैं इसको इस तरह से ऊपर से तेल को उछाल उछाल के मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे deep fried कर सकते हैं और आप इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हैं और माइक्रोवेव भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने इसको बना लिया है। हमारे कटलेट बिल्कुल रेडी हो गए हैं। मैं ऑयल निकाल ले रही हूँ इनका। देखिए इस तरह से तेल को उछाल उछाल के हम इसको बना रहे हैं। कटलेट हमारे बिल्कुल रेडी हो गए हैं। खाने के लिए इसे आप चाय के साथ और शाम के नाश्ते के साथ आप इसे सर्व करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। और अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगें तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं एक ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.